Target with Ramesh sir में स्वागत है। दैनिक नौकरी समाचार 17 मार्च। UPPCS J का परिणाम जारी हो गया है। यूपी ट्रिपल SC news, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, उन्नीस हज़ार सीटों पर गड़बड़ी का आरोप। OBC की OBC को 27 परसेंट की जगह मिला तीन point eight zero percent, SC को 21 परसेंट की जगह मिला 16.2 परसेंट और डबल बेंच में जाएंगे अभ्यर्थी। यूपी ट्रिपल SC सॉल्वर ने परीक्षा पास की और अभ्यर्थी धरा गया। गेट परिणाम जारी, एक लाख से एक लाख छात्र पास। यूपी पुलिस भर्ती, LT grade, GIC lecturer भर्ती विज्ञापन और होम्योपैथिक फार्मासिस्ट धरना प्रदर्शन, अन्य शैक्षिक महत्वपूर्ण खबरें। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग डिटेल से जानने वाले हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। सबसे पहली महत्वपूर्ण खबर है वो है पीसीएस जे को लेकर परिणाम जारी हो गया है। जी हाँ, पीसीएस जे का परिणाम जारी हो गया है और ये कब खुशखबरी है छात्रों के लिए। पीसीएस जे ने प्रारंभिक परीक्षा में तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस अभ्यर्थी सफल हुए हैं। न्यूनतम अंक प्राप्त न करने के कारण निर्धारित संख्या में से कम अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए। तीन सौ चार पदों पर भर्ती के लिए बारह फरवरी को परीक्षा हुई थी और यूपी यूपीपीएससी ने जल्द ही परिणाम घोषित कर दिया। इस परीक्षा में तीन सौ पदों, तीन सौ तीन पद थे और इसमें तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस अभ्यर्थी पास हुए हैं और ये परिणाम कल जारी कर दिया गया है। पीसीएस जे भर्ती परीक्षा के लिए कुल उनहत्तर उन्नासी हज़ार अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे, जिसमें से पचास हज़ार आठ सौ सैंतीस अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी। मुख्य परीक्षा तेईस, चौबीस और पच्चीस मई को प्रस्तावित है। तेईस, चौबीस और पच्चीस मई को प्रस्तावित है परीक्षा। आप लोग डेट नोट कर लें, उस हिसाब से आप लोगों को मिल जाएगा एडमिट कार्ड। हालांकि मुख्य परीक्षा के लिए निर्धारित संख्या में कम अभ्यर्थी उत्तीर्ण घोषित किए गए हैं। नियम के तहत पदों की संख्या के मुकाबले पंद्रह प्रतिशत पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को प्रारंभिक परीक्षा में सफल घोषित किए जाने का प्रावधान है। इस मामले में आयोग के सचिव बी के गौड़ ने स्पष्ट कर दिया है कि कुछ श्रेणी में न्यूनतम अर्हता के लिए निर्धारित अंक प्राप्त न करने के कारण निर्धारित संख्या में कम अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं। सचिव के अनुसार उच्च न्यायालय में विभिन्न याचिकाएं दाखिल करने वाले चार अभ्यर्थियों को दिव्यांगता की उपश्रेणी और पद के लिए चिन्हांकित उपश्रेणी में विभिन्न होने के भिन्न होने के कारण उन्हें परिणाम पर विचार नहीं किया गया है। उनका परिणाम संबंधित याचिकाओं से पारित होने वाले अंतरिम आदेश के अधीन रहेगा। सचिव के अनुसार परीक्षा से संबंधित पदवार, श्रेणीवार कटऑफ अंक एवं अभ्यर्थियों के प्राप्तांक से संबंधित सूचना अंतिम चयन परिणाम घोषित होने के बाद आयोग की वेबसाइट पर जारी की जाएगी। मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन और परीक्षा शुल्क जमा करने की प्रक्रिया के बारे में अलग से सूचना या नोटिस दे दी जाएगी। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से यूपीपीएससी की मिलती रहेगी। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है यूपी ट्रिपल SC को लेकर के ही। यूपी ट्रिपल SC यूपी ट्रिपल SC सॉल्वर के चक्कर में सत्यापन, सॉल्वर ने पास की परीक्षा और सत्यापन में अभ्यर्थी पकड़ा गया। यूपी ट्रिपल SC की अवर अभियंता एवं वास्तुविद परीक्षा पद की हुई थी परीक्षा, जिसमें तेईस जनवरी को आया था परिणाम और इसमें वास्तुविद की परीक्षा परीक्षा में सॉल्वर को बैठा करके परीक्षा पास कर ली गई, परंतु जब अभ्यर्थी का सत्यापन शुरू हुआ तो वो पकड़ा गया। यह अभ्यर्थी सूरज चौरसिया अपने दस्तावेज सत्यापित करने पहुंचा। इस दौरान बायोमेट्रिक अटेंडेंस के मिलान नहीं हो सका। पता चला कि उसकी जगह किसी और ने परीक्षा दी और जो और यहाँ पे परीक्षा पास थी हो पास भी हो गया। दिन पहले अभ्यर्थी दस्तावेज सत्यापन करने पहुंचा तो बायोमेट्रिक मिलान में फंस गया। उस समय केस दर्ज कराया गया। पुलिस ने उसे जेल भेज दिया और सॉल्वर की तलाश जारी है। सॉल्वर भी पकड़ाया नहीं है। विभूतिखंड इंस्पेक्टर अम सिंह के मुताबिक बताया गया कि यूपी ट्रिपल SC के मुदस्सिर हुसैन ने मामले में एफआईआर दर्ज कराई थी। लिखित परीक्षा का परिणाम तेईस जनवरी दो हज़ार तेईस को जारी कर दिया गया था। पिछले सवा महीने में अभ्यर्थियों के दस्तावेज का सत्यापन किया जा रहा है। इसी क्रम में अम्बेडकर नगर में कई अम्बेडकर नगर के सूरज कुमार चौरसिया है जो पकड़ा गया है। मोटी रकम देकर के बैठा था सॉल्वर। आरोपी अभ्यर्थी को पुलिस पूछताछ में लंबी पूछताछ में सूत्रों के मुताबिक सॉल्वर के करीब तीन लाख रुपए दिए गए थे। हालांकि यह स्पष्ट नहीं हो पाया है, बता पा रहा है कि आशंका है कि फर्जी नाम बताकर सॉल्वर संपर्क में आया होगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर उन्नीस हज़ार सीटों की गड़बड़ी का मामला आरोप लगाया है छात्रों ने और OBC के उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के मामले में आरक्षण पीड़ित जाएंगे डबल बेंच। उनहत्तर हज़ार शिक्षकों ने निदेशालय को भी घेरा। कल छात्रों ने निदेशालय को भी घेरा, अपनी बात रखी और उनहत्तर हज़ार शिक्षक ही उनहत्तर हज़ार शिक्षक के मामले में आरक्षण पीड़ित जाएंगे डबल बेंच। हाईकोर्ट ने दिया है चयन सूची रद्द करने का रिव्यू आदेश। पीड़ितों ने शिकायत पत्र में लगाया है उन्नीस हज़ार सीटों का घपला, गड़बड़ी के आरोप लगाए। बेसिक शिक्षा की उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती मामले में चयन सूची की गलत मानते हुए दोबारा रिव्यू करने के लिए हाईकोर्ट ने सिंगल बेंच ने आदेश दिया है, जिससे मामला उलझ गया है और इस भर्ती के आरक्षित वर्ग में बाद में चयनित अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की सूची खारिज करने के बाद इन आरक्षियों अभ्यर्थियों ने लखनऊ में विरोध किया शुरू कर दिया। इधर पिछड़ा वर्ग इधर पिछड़ा वर्ग के दलित संयुक्त मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष अध्यक्ष सुशील कश्यप और संरक्षक भास्कर यादव ने कहा है कि लखनऊ हाईकोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले के विरुद्ध हाईकोर्ट की डबल बेंच में विशेष अपील दाखिल करेंगे। आरक्षण पीड़ित OBC एवं SC वर्ग के अभ्यर्थियों ने गुरुवार को राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को पत्र और ईमेल के माध्यम से बताया कि इस शिक्षक भर्ती में उन्नीस हज़ार पदों पर से अधिक पदों पर गड़बड़ी हुई है। तीन साल की लड़ाई के बाद भी उन्हें न्याय नहीं मिल सका है। इस इस भर्ती पर वर्ग में सत्ताईस फीसदी OBC को की जगह पर तीन पॉइंट आठ फीसदी और जबकि SC को इक्कीस प्रतिशत की जगह पर सोलह पॉइंट दो फीसदी आरक्षण दिया गया है। इसी इस इसे बेसिक शिक्षा नियमावली उन्नीस सौ इक्कीस तथा आरक्षण नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे का उल्लंघन बताया गया। संयुक्त मोर्चा के प्रदेश मीडिया प्रभारी राजेश चौधरी का कहना है कि OBC SC वर्ग के अभ्यर्थियों की ओवरलैपिंग गलत ढंग से कराई गई है, जिससे उनके पदों का नुकसान हुआ है। मांग की है कि उनके साथ न्याय किया जाए। इधर कोर्ट के आदेश के बावजूद सरकार के रिव्यू में कुछ और बड़ा उलटफेर भी हो सकता है। अड़सठ सौ अभ्यर्थियों ने मांग की नियुक्ति पत्र की मांग की है और लगातार धरना जारी है। और अड़सठ उनहत्तर हज़ार शिक्षकों ने उनहत्तर हज़ार शिक्षकों ने निदेशालय को भी कल घेरा। जगह जगह प्रदर्शन हुए। इको गार्डन में लगातार छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है गेट परिणाम को लेकर। गेट परिणाम को लेकर के गेट गेट का रिजल्ट जारी कर दिया गया। अट्ठारह फीसदी क्वालिफाई हुए हैं और एक लाख छात्र इसमें क्वालिफाई किए हैं। रिजल्ट नहीं देख पाए कुछ छात्र। आईआईटी कानपुर की ओर से गेट ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट यानी इंजीनियरिंग का परिणाम गुरुवार को शाम चार बजे जारी कर दिया गया। परिणाम जारी होने के बाद वेबसाइट धड़ाम से गिर गई और इससे छात्र परिणाम नहीं देख पाए। वे रिजल्ट जानने के लिए काफ़ी परेशान रहे। छात्रों ने ट्वीट पर भी ट्विटर ट्विटर पर भी शिकायत दर्ज कराई, लेकिन आईआईटी की ओर से कोई आधिकारिक जानकारी नहीं दी गई। फिलहाल एक लाख छात्र इसमें सफल घोषित किए गए हैं। अट्ठारह परसेंट परिणाम रहा है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है यू यूपी पुलिस भर्ती, एलटी ग्रेड भर्ती और जीआईसी। इन भर्तियों के इंतज़ार में छात्र ओवर एज हो रहे होते जा रहे हैं और विज्ञापन का कोई अता पता नहीं है। उससे पहले जान लेते हैं होम्योपैथिक फार्मासिस्ट धरना प्रदर्शन को लेकर के होम्योपैथिक के जो अभ्यर्थी हैं वो धरना प्रदर्शन, आइए जान लेते हैं यूपी पुलिस भर्ती को लेकर के। यूपी पुलिस भर्ती पुलिस भर्ती के इंतजार में ओवर हो रहे प्रतियोगी छात्र। अमर उजाला ने एक कार्यक्रम शुरू किया है। यूपी पुलिस ने कांस्टेबल भर्ती के इंतजार में अभ्यर्थी ओवर एज हो रहे हैं। अभ्यर्थियों को चार साल से इस भर्ती का इंतजार है। कभी छत्तीस हज़ार भर्ती का विज्ञापन आने की सूचना दी जाती है, कभी चालीस हज़ार विज्ञापन आने की सूचना दी जाती है, परंतु विज्ञापन अभी तक जारी नहीं हुआ। कभी एजेंसी को लेकर के समस्या है और अभी एजेंसी एजेंसी भी चयनित नहीं हो पाई है। बृहस्पतिवार को अमर उजाला में छोटा बघाड़ा स्थित सुजीत लॉज में आयोजित संवाद कार्यक्रम यूथ अड्डा में प्रतियोगी छात्रों ने इस मुद्दे को प्रमुखता से उठाया। प्रतियोगियों का कहना है कि वर्ष 2019 के बाद पुलिस कांस्टेबल भर्ती नहीं आई, दरोगा भर्ती भी हुई तो लेकिन भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई। आरोप लगाया कि यूपी पुलिस कांस्टेबल में दो साल छात्रों को गुमराह किया जा रहा है। भर्ती संस्था उत्तर प्रदेश भर्ती प्रोन्नति बोर्ड की ओर से जारी नोट नोटिफिकेशन जारी किया जाता जाता है कि परीक्षा कराने के लिए एजेंसी टेंडर लेने को तैयार नहीं है। इससे अभ्यर्थियों की क्या गलती है? जो अभ्यर्थी भर्ती के इंतजार में और और एज हो रहे हैं उनकी जिम्मेदारी कौन लेगा? छात्रों ने बताया कि यूपी पुलिस रेडियो ऑपरेटर भर्ती का फार्म भर एक साल भरे हो गया, अभी तक परीक्षा नहीं कराई गई है। और टीजीटी पीजीटी के छात्रों की हो रही हो रही देरी का मुद्दा भी उठाया। अगस्त 2022 में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लेकिन अभी तक परीक्षा तिथि घोषित नहीं की गई। प्रतियोगियों की एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का भी इंतजार है। छात्रों का कहना है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में 6000 अधिक पदों का अधियाचन मिल चुका है, लेकिन विज्ञापन अभी तक जारी नहीं हो रहा है। यह छात्र यह भी चाहते हैं कि एलटी ग्रेड और टीजीटी पीजीटी के शिक्षकों के पदों की संख्या बढ़ाई जाए। परीक्षा के सिलेबस की कोई परिवर्तन करना है तो साल भर पहले स्पष्ट कर दिया जाए, जिससे प्रतियोगियों की तैयारी में तैयारी करने में हो सके आराम से और पर्याप्त समय मिल मिल पाए। यह छात्र ये छात्र शामिल इन सब इन सभी चर्चा में आजमगढ़ के पिंटू यादव, राजू सिंह, संदीप, प्रदीप, रमाकांत, आशीष यादव अन्य छात्र शामिल रहे। तो फिलहाल लगातार छात्र इस मांग उठा रहे हैं, फिर भी विज्ञापन जारी नहीं हो रहे हैं। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है फार्मासिस्ट को लेकर के। फार्मासिस्ट लगातार कल इको गार्डन में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। फार्मासिस्ट अपनी नियुक्ति की मांग को लेकर के ये चयनित चयनित होम्योपैथिक फार्मासिस्टों ने नियुक्ति के प्रदर्शन नियुक्ति के लिए प्रदर्शन किया। ये इको इको गार्डन में प्रदर्शन कर रहे हैं, नियुक्ति की मांग कर रहे हैं फार्मासिस्ट। मांग को लेकर पाँच सात पाँच दिनी आमरण अनशन भी शुरू किया है। प्रदर्शन में दुष्यंत सिंह और प्रवेक विवेक मिश्र ने बताया कि आयोग में भर्ती परीक्षा का परिणाम 22 नवंबर 2021 को जारी किया था, लेकिन कुछ भी अभ्यर्थियों कुछ अभ्यर्थियों ने ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के तहत चयन को लेकर उच्च न्यायालय में दायर याचिका वाद दायर कर दिया। हाईकोर्ट ने आयोग के निर्णय को सही ठहराते हुए वादों को खारिज करके नियुक्ति प्रक्रिया आगे बढ़ाने के निर्देश दिए थे, फिर भी अब तक उन लोगों की नियुक्ति नहीं मिली है। अभ्यर्थियों का कहना है कि अगर नियुक्ति नहीं मिली तो सड़कों पर भी उतरकर प्रदर्शन करेंगे। अन्य महत्वपूर्ण खबरों में आइए जान लेते हैं। अन्य महत्वपूर्ण खबर में कुछ महत्वपूर्ण खबरें हैं, जैसे माध्यमिक शिक्षा के चौदह शिक्षकों को राज्य अध्यापक पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। शासन ने सूची भेज दी गई है। और सम्मिलित तकनीकी सेवा की लिखित परीक्षा 26 मार्च को 26 मार्च से स्टार्ट हो रही है। इसके एडमिट कार्ड जारी हो गए। कल नोटिस आयोग ने जारी कर दी है। इसमें इक्यावन हज़ार आठ सौ चार अभ्यर्थी शिरकत करेंगे। तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण खबरें जो विभिन्न रोजगार समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं और और सभी आप सभी महत्वपूर्ण खबरों आप सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। चैनल पर नए हो तो फिर से मैं आग्रह करूंगा चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।